YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
चलिए अब सीधा आपको Hansi लेकर चलते हैं, जहाँ पर इनेलो की आज रैली होने वाली है और वहाँ से हमारे ब्यूरो चीफ विकास बिश्नोई हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विकास बिश्नोई, आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे कि तैयारियाँ किस प्रकार से देखी जा रही हैं।
कहाँ से क्यों हो रहा है?
जी विकास बिश्नोई जी, आपसे जानना चाहेंगे कि तैयारियाँ किस प्रकार से इस रैली को लेकर देखने को मिल रही है। विकास बिश्नोई शायद हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है, लेकिन आपको बता दें कि आज Hansi में इनेलो की रैली है और इनेलो सुप्रीमो ओपी चौटाला भी यहाँ पर पहुँचेंगे, यहाँ पर शिरकत करेंगे, लाखों की संख्या में रैली में लोग जुटेंगे ऐसा कहना है। और आपको ये भी बता दें कि Hansi में इनेलो की राज्य स्तरीय जन अधिकार रैली आज होने जा रही है। हमारे ब्यूरो चीफ विकास बिश्नोई एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विकास बिश्नोई, आपसे जानना चाहेंगे रैली को लेकर क्या कुछ तैयारियाँ अभी देखने को मिल रही है?
बिल्कुल अलग अलग बड़े काफी बड़ा पंडाल लगाया गया है। नई सब्जी मंडी Hansi के अंदर है, उस जगह को चुना गया है और लाखों की संख्या में लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है।
जी विकास बिश्नोई, ये भी जानना चाहेंगे कि क्या टर्निंग पॉइंट ये रैली भी साबित हो सकती है, क्योंकि जिस प्रकार से तैयारियाँ इस रैली को लेकर इनेलो काफी समय से कर रही थी।
हाँ।
तो शायद संपर्क हमारा नहीं हो पा रहा है विकास बिश्नोई से, लेकिन आपको बता दें कि आज इनेलो की रैली है Hansi में और जिसको लेकर तैयारियाँ वहाँ पर अभी हमने आपको दिखाई थी। एक बहुत बड़ा पंडाल लगाया गया है, लाखों की संख्या में लोगों के पहुँचने की उम्मीद जताई जा रही है। साथ ही आपको ये भी बता दें इनेलो सुप्रीमो ओपी चौटाला भी इस रैली में शिरकत करेंगे। तो आपको बता दें कि आज Hansi में इनेलो की रैली होने जा रही है। जन अधिकार रैली आज इनेलो की होगी और Hansi में रखी गई है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस राज्य स्तरीय जन अधिकार रैली को लेकर काफी समय से इनेलो तैयारियाँ भी कर रही थी और यहाँ पर इनेलो सुप्रीमो ओपी चौटाला भी शिरकत करेंगे। तो आपको बता दें कि आज इनेलो की जन अधिकार रैली होने जा रही है। जिस प्रकार से लोकसभा चुनाव नजदीक है, उस प्रकार से सभी राजनीतिक पार्टियाँ तैयारी कर रही है। और अगर बात राजनीतिक पार्टियों की तैयारी को लेकर की जाए तो इनेलो में कहीं ना कहीं ये तैयारी ज्यादा इनेलो को करनी पड़ेगी, क्योंकि जिस प्रकार से जींद उपचुनाव हुए थे और उसके बाद जो इनेलो का हश्र हुआ था, उसके बाद लगातार जो इनेलो सुप्रीमो है ओपी चौटाला एक संजीवनी के तौर पर काम कर रहे हैं इनेलो पार्टी को लेकर और लगातार उनके कार्यक्रम भी हैं। आपको बता दें कि आज रैली रखी गई है Hansi में जन अधिकार रैली, जहाँ पर इनेलो सुप्रीमो ओपी चौटाला इस रैली को संबोधित करेंगे, इस रैली में शिरकत करेंगे।